Meeting हुई सिविक सेंटर पे पार्टी की, तो क्या डिसीजंस लिए गए, क्या रणनीति रहेगी अब?
रणनीति बड़ी साफ है कि जनता के पास जाना है। दिल्ली के हर परिवार में Kejriwal है, तो भारतीय जनता पार्टी ने Kejriwal को गिरफ्तार करके बहुत बड़ी गलती कर ली है। देश में हर दिल्ली के हर घर में लाखों Kejriwal हैं, वो सारे अब रोड पे निकलेंगे और Kejriwal जी की बातों को और बाकी के जनता तक पहुंचाएंगे। तो सबसे पहले तो इस पर डिस्कशन हुआ। दूसरा, कई लोगों के मन में ये संदेह या प्रश्न था, प्रश्न था कि पार्टी कैसे चलेगी, पार्टी कैसे चलेगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो मैं सबको बता देना चाहता हूँ कि Kejriwal जी के ऑर्डर से पार्टी पहले भी चलती थी, उनके ऑर्डर से पार्टी अभी भी चलेगी, तो कोई दिक्कत नहीं है। Kejriwal जी बाहर जितने मजबूत थे उससे कहीं ज़्यादा मजबूत जेल के अंदर है और भारतीय जनता पार्टी ने बहुत बड़ा अपने, अपना ही अपने पैर में कुल्हाड़ी मार लिया है। इनको बहुत महंगा और भारी पड़ने वाला है।
तो मुख्यमंत्री ने Jail से एक लेटर लिखा है और जिस पर भी बीजेपी का कहना है कि वो लेटर फॉर्ज्ड है, फेक है।
भारतीय जनता पार्टी तो अब देखो वो गलती कर बैठे हैं, अब वो न निगल पा रहे हैं न उगल पा रहे हैं। इनके लिए बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया है। इनके पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी जो Kejriwal जी को बना के जेल में डाल के इन्होंने बनाया था वो फेल होने वाला है। अब वो बौखलाहट में कुछ भी बोलेंगे। आज दिल्ली में किसी भी दस व्यक्ति से जाकर आप पूछो, दो ही प्रश्न पूछो कि क्या Kejriwal जी को गिरफ्तार करके मोदी जी ने ठीक किया है, सारे लोग हंड्रेड परसेंट ये कह रहे हैं कि बहुत गलत किया है भाई साहब। आप दूसरा प्रश्न पूछो कि क्या आपको लगता है कि Kejriwal जी को इस्तीफा देना चाहिए, सारे के सारे लोग कह रहे हैं कि कोई ज़रूरत नहीं है इस्तीफा देने का, ये मोदी जी का षड्यंत्र है, इनके षड्यंत्र में फंसना नहीं है, जेल से सरकार चलाएंगे, जनता ने आपको मैंडेट दिया, ये कौन होते हैं सरकार को बताने वाले Kejriwal को कि इस्तीफा देना नहीं देना है।
तो ये चीज़ कंफर्म है कि इस्तीफा नहीं दिया जाएगा।
नहीं, बिल्कुल जनता चाहती है, जनता सर्वोपरि है। जनता कह रही है कि जहां आप बैठे हो वहां से सरकार चलाओ, वहां बैठे बैठे सरकार चलाएंगे।
इंडिया अलायंस ने अपनी पीसी में कहा कि इकतीस मार्च को एक महारैली करी जाएगी रामलीला मैदान में डेमोक्रेसी को बचाने के लिए।
बिल्कुल इकतीस मार्च का दिन तय हुआ है और पूरी दिल्ली से, हर घर से, हर परिवार से लोग आएंगे और वहाँ पर एक साथ एक साथ मिलकर Kejriwal जी के समर्थन में खड़े रहेंगे सारे।
ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स वाला किस्सा सामने आया है जिसमें आपकी पार्टी का कहना है कि साठ करोड़ लिए गए हैं शरद चंद्रा रेड्डी से बीजेपी ने।
ये हमारी पार्टी का नहीं कहना है। देखो, ईश्वर उचित समय पर इंटरवेंशन करते हैं। तीन ऐसे महत्वपूर्ण घटनाएं घटी है, मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला जो हुआ वो है चंडीगढ़ में ये जो वोटों की और चुनाव की चोरी कर रहे थे उसमें ये पकड़े गए। तो भगवान ने अपनी छड़ी घुमाई और जो वो वीडियो रिकॉर्डिंग था उसको वीडियो को ऑन कर दिया, वहां पे रिकॉर्डिंग हो गई कैमरा में, उसमें ये फंस गए। उसके बाद दूसरा, ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड वाले मैटर पे इनने कभी सोचा नहीं था कि चुनाव के पहले ये आएगा, पर चुनाव के पहले इनकी चोरी पकड़ी गई। इन्होंने जितने धंधे बनाने के लिए जो चंदा लिया था उस लिस्ट में पकड़ा गया। उसके बाद तीसरा, इन्होंने अपने पैर में कुल्हाड़ी मार लिया Kejriwal जी को जेल में डाल के। इस चंदे के मामले में हम कुछ नहीं कह रहे, जनता के सामने है। जिस व्यक्ति ने, जिस व्यक्ति ने ये कहा पहले कि Kejriwal जी का कोई लेना देना नहीं है, उसके बावजूद उसको जेल में इन्होंने डाला, फिर उससे पैसे लिए, फिर उसको छोड़े। तो पहली किश्त उसने उसको बेल मिलने से पहले दिया, बाकी का पैसा उसने जेल से छूटने के बाद, बेल मिलने के बाद दिया। तो ये पूरा धंधा, सेटिंग, यही सब चल रहा है। इलेक्टोरल बॉन्ड से बड़ा स्पष्ट है।